दोस्तों, आप एक्सेल में तो हमेशा काम करते ही हैं, लेकिन आज मैं आपको वो पांच बड़े कारण बताने वाला हूँ जिससे आप आज से अगर ये वीडियो देख रहे हैं तो इसके बाद से आप Google Sheets में काम करने लगेंगे। Google Sheets गूगल का एक प्रोजेक्ट है जिसमें ऑनलाइन आपको ऑफिस के सारे टूल्स मिलते हैं, जिसमें एम एस वर्ड भी है, एक्सेल भी है, पावर पॉइंट भी है, लेकिन इनको थोड़ा सा अलग नाम दिया गया है। जैसे वर्ड को नाम दिया गया है गूगल डॉक और एक्सेल को नाम दिया गया है Google Sheets. अब वो कौन सी पांच चीज़ें हैं जो इसको एम एस वर्ड से, जो आपका ऑफलाइन सॉफ्टवेयर है, उससे अलग करती हैं, आपको इसमें क्या फ़ायदा मिल सकता है, ये जानेंगे हम इस वीडियो में। नमस्कार दोस्तों, मैं अभिमन्यु भारद्वाज आपका स्वागत करता हूं माई पी गेट स्मार्ट क्लास में। उस चैनल पर मैं आपके लिए लेकर आता रहता हूं कंप्यूटर टेक्नोलॉजी से जुड़े हुए ढेर सारे टिप्स और ट्रिक्स। तो अगर आप नए हैं, चैनल सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए, उसी से आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलने वाले हैं। अब बात करते हैं इस वीडियो की। तो इस वीडियो में हम जानने वाले हैं वो पांच बड़े कारण जिनकी वजह से मैं Google Sheets को इस्तेमाल करता हूं और हो सकता है कि ये वीडियो देखने के बाद आप भी इस्तेमाल करने लगें। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं, जानते हैं कौन से हैं वो पांच कारण।
तो दोस्तों ये है गूगल डॉक का होम पेज। यहाँ पर आपको गूगल द्वारा चार चीज़ें प्रोवाइड कराई जाती हैं, जिसमें Google Doc, Google Sheet, Google Slides जो कि पावर पॉइंट का काम करता है, और गूगल फॉर्म जो कि एक बहुत पावरफुल टूल है जिससे आप ऑनलाइन फॉर्म बना सकते हैं और भी बहुत सारे काम कर सकते हैं। तो आज हम जानने वाले हैं Google Sheets के बारे में वो पांच चीज़ें जिनकी वजह से आप इसे इस्तेमाल करना शुरू करेंगे और ये माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस से और भी ज़्यादा कैसे बेहतर काम कर सकती है। तो यहाँ पर आपको जाना है Google Sheets पर और पहली चीज़ ये है कि ये बिल्कुल फ्री है और ये क्लाउड पर स्टोरेज है। इसके लिए आपको इंटरनेट की आवश्यकता पड़ेगी जब शुरुआत में आप इसे ओपन करेंगे। लेकिन मैं एक चीज़ और आपको बताना चाहूँगा कि जब आप इसे शुरू करेंगे तो बाद में आपको इंटरनेट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप इसे ऑफलाइन भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको मिलता है Google Sheets का ब्लैंक पेज बनाने का ऑप्शन। तो यहाँ से जब आप क्लिक करेंगे तो आप एक ब्लैंक स्प्रेडशीट ओपन कर पाएंगे और आप देखेंगे इसका जो पूरा इंटरफेस है वो पूरी तरीके से एक्सेल की तरह ही है। यहाँ पर वो आपको सारे फॉर्मूले, सारे टूल्स मिलेंगे जो आपके माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में होते हैं और साथ में कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें भी मिलेंगी क्योंकि इसे गूगल ने बनाया है, क्लाउड प्लेटफॉर्म पे ये काम करता है और इसमें क्या एडवांस चीज़ें हैं जो आप एक्सेल में नहीं कर सकते और इसमें कर सकते हैं। तो पहली चीज़ तो ये ऑनलाइन है, फ्री है, यानी आपको पायरेटेड सॉफ्टवेयर चलाने की ज़रूरत नहीं है। अब ऑनलाइन होने का एक बहुत बड़ा फ़ायदा इसमें ये भी है कि आप इस शीट को 10 लोगों के साथ, 15 लोगों के साथ, 20 लोगों के साथ, जितने लोगों के साथ भी चाहें शेयर करा सकते हैं और एक साथ में सभी लोग काम कर सकते हैं। ये कैसे करेंगे? ये आप करेंगे यहाँ पर शेयर के बटन पे जाके। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा पीपल का ऑप्शन और यहाँ पर आपको मिलेगा ऑप्शन ईमेल एड्रेस डालने का। इसके आगे आपको पेंसिल जैसा जो आइकन है वो मिलेगा और जब आप इसे क्लिक करेंगे तो आपको दिखाई देगा can edit, can comment और can view का ऑप्शन। अगर आपकी एक बहुत बड़ी टीम है और एक बहुत बड़े डेटाबेस पर आप काम कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि आप अपना काम लोगों के साथ बांट सकें, एक साथ मिलकर कर सकें, तो आप Google Sheet पर अपनी वर्कशीट बनाइए, डेटाबेस तैयार कीजिए और एक से ज़्यादा लोग एक साथ मिलकर उस डेटाबेस पर काम कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये जो तीनों ऑप्शन है उसमें से आपको इस्तेमाल करना होगा can edit वाला ऑप्शन और यहाँ पर डालना होगा उस व्यक्ति का ईमेल आईडी जिसको आप ये शीट के लिए इन्वाइट करना चाहते हैं। और आगे आप कितने भी ईमेल आईडी डाल सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कितने लोगों से आप काम करा सकते हैं। साथ में उनके लिए यहाँ पर एक नोट भी भेज सकते हैं कि आपको इस शीट पर क्या काम करना है। इसके बाद आप इसे सेंड कर दीजिए और वो जो दूसरा व्यक्ति है जिसे आपने इसे सेंड किया है वो अपने सिस्टम पर आपकी शीट को ओपन करेगा, साथ में आप भी ओपन करेंगे और दोनों मिलके एक साथ में इस पर काम कर पाएंगे। तो ये तो था पहला रीज़न। दूसरा रीज़न ये है कि मैं ज़्यादातर हिंदी में काम करता हूँ और आप में से भी बहुत सारे लोग हैं जो कि हिंदी में काम करते होंगे, लेकिन कहीं-कहीं कोई-कोई शब्द, कोई लिस्ट जो होती है हमारे पास इंग्लिश में आ जाती है। जैसे यहाँ पर मैं एक इंग्लिश का नाम टाइप कर देता हूँ। ये मैंने यहाँ पर टाइप किया एक नाम राम कुमार शर्मा। इसी तरीके से मेरे पास 20 या 25 और भी नाम हैं। अगर मैं माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की बात करूँ तो वहाँ पे ऐसा कोई टूल नहीं है जिससे मेरी उस लिस्ट को हिंदी में ट्रांसलेट किया जा सके या और किसी भाषा में ट्रांसलेट किया जा सके। लेकिन Google Sheet में एक ऐसा फार्मूला होता है जिसकी हेल्प से आप कोई भी लिस्ट को सीधे-सीधे ही इंग्लिश से हिंदी में या हिंदी से इंग्लिश में आसानी से ट्रांसलेट कर सकते हैं। और वो फार्मूला आपको लगाना और वो फार्मूला लगाना बहुत आसान है। आप जिस भी सेल को हिंदी में ट्रांसलेट करना चाहते हैं उसके सामने वाले सेल में बराबर का निशान लगाइए, टाइप कीजिए गूगल ट्रांसलेट। तो आप देखेंगे यहाँ पर जैसे आप गूगल टाइप करेंगे तो आपको दो फार्मूले यहाँ पर दिखेंगे, गूगल फाइनेंस और गूगल ट्रांसलेट। आप ट्रांसलेट पर क्लिक कर दीजिए और यहाँ पर उस सेल को सेलेक्ट कर लीजिए जिस सेल को आप ट्रांसलेट करना चाहते हैं। आप कॉमा लगाइए। अब आप देखेंगे हमसे सोर्स लैंग्वेज और टारगेट लैंग्वेज दोनों पूछ रहा है। तो सोर्स लैंग्वेज हमारी इंग्लिश है, तो यहाँ पे हम डबल कोट में ई एन टाइप करेंगे, वो इंग्लिश का कोड है, और उसको डबल कोट को बंद कर देंगे, फिर लगाएंगे कॉमा, और उसके बाद हमें कन्वर्ट किस में करना है, हिंदी में, तो डबल कोट में हम एच I type करेंगे और इसके बाद डबल कोट को बंद करेंगे, ब्रैकेट को बंद करेंगे और एंटर कर देंगे। तो ये क्या करेगा, इंटरनेट की हेल्प से आपका जो भी आपने लिस्ट में नाम लिख रखा है उसको हिंदी में कन्वर्ट कर देगा। तो ये मुझे बहुत अच्छा लगता है पर्सनली, जब मेरी बहुत लंबी कोई लिस्ट होती है और उसे मुझे ट्रांसलेट करना होता है तो मैं इसी का इस्तेमाल करता हूँ। अब आप में से बहुत सारे लोगों को ज़रूरत पड़ती है ये जो लिस्ट में नाम दिए गए हैं, जैसे राम कुमार शर्मा, राम शर्मा या और भी कोई नाम हो, 10 हो, 15 हो, 20 हो, उनको स्प्लिट कराने की, यानी उनको बीच में से काटने की, राम अलग कर सकते हैं, शर्मा अलग कर सकते हैं और कुमार अलग कर सकते हैं। ये सारे नाम अलग-अलग सेल में आ जाएं तो इसके लिए आप एक्सेल में बहुत लंबे चौड़े फार्मूले लगाते हैं, लेकिन इसमें कोई भी लंबा चौड़ा फार्मूला लगाने की ज़रूरत नहीं है। बस दोनों सेल को सेलेक्ट करना है, डाटा मेन्यू पर जाना है और यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखाई देगा स्प्लिट सेल टू कॉलम का, इस पर क्लिक करिए।
आप देखेंगे यहाँ पर डिटेक्ट ऑटोमेटिकली लिखा हुआ है, इसको क्लिक मत कीजिए। यहाँ से आप जो कस्टम ऑप्शन है उनको सेलेक्ट कर लीजिए, जैसे कॉमा है, सेमी कॉमा है, पीरियड है, स्पेस है। तो मैं यहाँ पर स्पेस को सेलेक्ट करता हूँ और आप देखेंगे जैसे मैंने स्पेस सेलेक्ट किया तो जो मेरे नाम थे वो अलग-अलग कट गए, यानी कि राम अलग कॉलम में आ गया, कुमार अलग कॉलम में आ गया और स्पेस के बाद जितने भी मेरे नाम होते वो भी अलग-अलग आ जाते। तो ये जो चीज़ है ये मुझे बहुत अच्छी लगती है। एक्सेल में इसे करने में काफ़ी सारा टाइम लगता है। अब यहाँ पर एक और बेहतरीन ऑप्शन और मिलता है जो कि है हिस्ट्री का ऑप्शन। एक्सेल की फाइल में आप बहुत सारे चेंजेस करते हैं, टाइम टाइम पर आपने कोई डेटाबेस फाइल बना रखी है और आपने अभी चार तारीख को खोला कोई बदलाव कर दिया, दस तारीख को खोला कोई और चेंज कर दिया, पंद्रह तारीख को खोला कोई और चेंज कर दिया। लेकिन अगर आपको चार तारीख वाला चेंज देखना है कि मैंने उसमें क्या बदलाव किया था तो आप एक्सेल की फाइल में नहीं देख सकते। यहाँ पर आप देख सकते हैं, आपको जाना है फाइल मेन्यू पर और यहाँ पर आपको वर्जन हिस्ट्री का ऑप्शन मिलेगा। अब यहाँ पर आपको दिखाई देगा सी वर्जन हिस्ट्री, इस पर क्लिक कर दीजिए और आपने जितनी भी बार अपनी इस फाइल में बदलाव किए होंगे वो सब आपको दिखाई दे जाएंगे। देखिए ये फाइल एक बजकर पैंतीस मिनट पर बनाई गई थी और जो दूसरा इसमें बदलाव किया गया था वो एक इकतालीस पर किया गया था। अगर आप देखना चाहते हैं कि एक पैंतीस पर ये फाइल क्या थी तो बस क्लिक कर दीजिए और आपको वो दिखाई दे जाएगा कि जब आपने ये बनाई थी तो ये पूरी तरीके से ब्लैंक थी, इसमें कुछ भी नहीं था। अब जो बदलाव किया गया है वो यहाँ पर ये किया गया है। तो ये एक उदाहरण था। आप जब चाहें जब इस चीज़ को देख सकते हैं। आप कोई बड़ी फाइल बना रहे हैं, कोई बड़ा डेटाबेस बना रहे हैं और आपने जितनी बार भी कोई बदलाव किया हो उसमें उन वो सारे जो बदलाव हैं, जो सारे चेंजेस हैं वो यहाँ पर आपको दिखाई देने लग जाएंगे और आप चाहें तो उस बदलाव को यहाँ पर आ, क्लिक करके रीस्टोर this version पर क्लिक करके उसको अपने एक्सेल की फाइल पर चेंज कर सकते हैं। तो एक बहुत बड़ा फ़ायदा है गूगल स्प्रेडशीट में काम करने का कि आप पुरानी हिस्ट्री भी यहाँ से देख सकते हैं। अब ऐसा नहीं है कि ये जो Google Sheets है ये सिर्फ इंटरनेट ऑन होने पर ही काम करेगी। इसमें एक फीचर है जिसकी सहायता से आप इस Google Sheets को ऑफलाइन कर सकते हैं और जब मन करे जब काम कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको फाइल मेन्यू में जाना है और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा मेक अवेलेबल ऑफलाइन। जब आप इस पर क्लिक कर देंगे तो ये जो डॉक्यूमेंट है ये आपका ऑफलाइन अवेलेबल हो जाएगा। मैं आपको दिखा देता हूँ कि वाकई में ऑफलाइन काम करता है और क्या बदलाव होते हैं जब ऑफलाइन होता है डॉक्यूमेंट, कैसे आपको दिखाई देता है। तो यहाँ से अभी मैं अपना इंटरनेट डिस्कनेक्ट कर देता हूँ और जैसे ही मैंने अपना इंटरनेट डिस्कनेक्ट किया तो आपको यहाँ पर एक आइकन अलग से शो होने लग जाएगा जिस पर लिखा होगा you are offline. और इस टाइम भी Google Sheets में सारे आप वो काम कर पाएंगे जो आप ऑनलाइन रहते हुए भी कर सकते थे। तो यहाँ पर मैं आपको झट से एक सम करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर आपको लगाना है बराबर निशान, टाइप करना है सम। आप देखेंगे सम वाला फॉर्मूला जैसे वर्क करता है आपके माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में उसी तरीके से काम कर रहा है। बस आपको अब एंटर करना है।
और आप देखिए यहाँ पर जो मेरी Google Sheet है वो ऑफलाइन भी काम कर रही है। अब जब आप ऑनलाइन आएंगे तब क्या होगा, तो यहाँ से अब मैं इंटरनेट दोबारा से कनेक्ट कर देता हूँ। अभी मेरा इंटरनेट कनेक्ट हो चुका है और आप देखेंगे वो जो आइकन था वो चला गया है। अब ये जो मेरी शीट है वो ऑनलाइन अवेलेबल है काम करने के लिए। तो ये तो हो गई सारी चीज़ें Google Sheet की। अब आप में से बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो Google Sheet पर शीट बनाकर उनको ऑफिस में ओपन करना चाहते हैं, तो वो इसमें बहुत आसान है। तो आपको जाना है फाइल मेन्यू पर और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा डाउनलोड एज का। अब अगर आप माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की फाइल में इसको डाउनलोड करना चाहें तो भी आप कर सकते हैं, वेब पेज के तरीके से आप इसे डाउनलोड करना चाहें तो भी कर सकते हैं, और पीडीएफ में इसे यहाँ से सीधे-सीधे कन्वर्ट करना चाहें तो भी इसे कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको सारे ऑप्शन मिलते हैं Google Sheet को अलग-अलग तरीके से एक्सपोर्ट कराने के। तो Google Sheet के ये जो फीचर्स हैं ये मुझे बहुत पसंद हैं, आशा करता हूँ आपको भी पसंद आएंगे।
शायद दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट करके बताइए ये वीडियो आपको कैसा लगा। मैं हमेशा आपके लिए ऐसी वीडियो लेकर आता रहूँगा। जय हिंद, वंदे मातरम।